हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? आज मैं फिर से आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर आया हूँ square root से। तो चलिए देखते हैं इसका square root हम कैसे फाइंड करेंगे। तो क्वेश्चन ये है कि find the square root of under root two two one one six, two thousand hundred and sixteen. तो इसका हम यहाँ पर square root फाइंड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कौन से मेथड हम लगा सकते हैं। देखिए इसका square root हम दो मेथड से फाइंड कर सकते हैं। एक prime factorisation method से फाइंड कर सकते हैं और दूसरा लॉन्ग division method से फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसका जो square root है वो prime factorisation method से फाइंड करते हैं, फिर जो हम इसका लॉन्ग division method से फाइंड करेंगे। दोनों ही बहुत आसान है। prime factorisation, ठीक है। सो prime factorisation में क्या होता है कि इस प्रकार की हमारी बॉडी होती है और यहाँ पर हमारा ये नंबर होता है जिसका हमें square root फाइंड करना है। तो हमें तो फिलहाल square root two one one six का फाइंड करना है, तो यहाँ पर राइट कर लेंगे टू वन वन सिक्स। अब यहाँ पर करना क्या होता है कि हमें पेयर बनाना होता है, ठीक है, जो हमारे फैक्टर आएंगे उनका पेयर बनाना होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले फैक्टराइज करने के लिए हम चूज़ करेंगे कि कौन सा नंबर लेंगे। तो नम, जो रूल होता है नंबर लेने का होता है टू, अगर टू से नहीं हो रहा तो थ्री, थ्री से नहीं हो रहा तो फोर, फोर से नहीं हो रहा तो फाइव, फाइव से नहीं हो रहा तो सिक्स, फिर ऐसे करके हम नंबर बढ़ाते रहेंगे। यानी कि ये तो पक्का है कि सबसे पहले मैं टू से चेक करना ही पड़ेगा। तो चलिए इसको टू से चेक कर लेते हैं। अब देखिए टू से कैसे चेक करेंगे। लास्ट डिजिट जो इसका है वो सिक्स है, सिक्स एक इवन डिजिट होता है। तो अगर कोई नंबर ऐसा है जिसके लास्ट में जीरो या इवन डिजिट आया है तो वो टू से डिविजिबल होता है। तो सिक्स एक इवन डिजिट है ये वाला, इसीलिए ये टू से डिविजिबल होगा। तो हम यहाँ से टू से डिवाइड करके देखेंगे, सो टू वन जा टू। अब ये जो वन है ये टू से जाएगा नहीं, तो यहाँ पर जीरो टाइम्स ले जाएंगे और फिर अगला जो नंबर है उसको मिला लेंगे तो हो जाएगा इलेवन। तो टू फाइव जो टेन हो जाएगा और यहाँ से वन रिमेन हो जाएगा। फिर अगेन जब सिक्स ले लेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन। अब फिलहाल हमारे पास अगला जो डिवाइ डिविडेंड आ गया वो आ गया वन जीरो फाइव एट। इसमें भी जो आखिरी डिजिट है वो एट है, इवन डिजिट है, तो ये भी टू से जो है डिवाइड हो सकता है। तो इसको भी टू से डिवाइड करके देखेंगे, टू फाइव जा टेन, टू टू ज़ा फोर और टू नाइन जा एटीन। अभी फिलहाल क्या है कि आखिरी डिजिट इवन नहीं है तो ये टू से डिवाइड नहीं होगा। तो थ्री से चेक करेंगे क्या ये थ्री से डिविजिबल है। तो ये जो नंबर है थ्री से चेक करने के लिए क्या करना पड़ता है कि ये जो नंबर है और ये नंबर है और ये नंबर है, इनका हम सम कर लेंगे। जैसे फाइव टू प्लस नाइन तो ये सेवनटीन हो जाएगा, sorry nine two eleven plus five sixteen हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटीन थ्री का डिविजिबल नहीं होता है, तो मतलब ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा और आखिरी डिजिट फाइव नहीं है तो ये फाइव से भी डिवाइड नहीं होगा। सेवन से चेक करते हैं, सो यहाँ पर सेवन सेवन या फोर्टी नाइन हो जाएगा, थ्री रिमेन होगा, तो ये सेवन से भी डिवाइड नहीं होगा। तो सेवन के बाद हम नाइन से चेक करेंगे, सो तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, जब हम नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव करेंगे तो यहाँ पर सेवन रिमेन होगा, तो नाइन के टेबल में भी नहीं आता है। इलेवन से चेक करेंगे तो इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, ये इलेवन से भी नहीं जाएगा, थर्टीन से भी नहीं जाएगा, फोर्टीन से भी तो नहीं जाएगा। अब हम यहाँ पर सेवनटीन से चेक करेंगे तो सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, सेवनटीन से भी नहीं जाएगा। नाइनटीन से चेक करेंगे तो अभी अगर हम नाइनटीन से डिवाइड करें तो नाइनटीन थ्री, थ्री जा फिफ्टी सेवन होता है, ये नाइनटीन से भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो नाइनटीन के बाद में जो नंबर आता है वो आता है ट्वेंटी वन, क्योंकि ये ऑड नंबर है तो मल्टीपल भी ऑड ही हमें चूज करने पड़ेंगे, तो ट्वेंटी वन से चेक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जब ट्वेंटी वन ले जाएंगे तो ट्वेंटी वन टू जा कितना जाएगा, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू हो जाता है। तो जब हम फोर्टी टू को फिफ्टी टू से माइनस कर लेंगे तो हमारे पास बचेगा टेन, ठीक है। यहाँ पर fifty two minus forty two तो हमारे पास बचेगा टेन। अब यहाँ पर नाइन हो गया, हंड्रेड एंड नाइन। अब हम यहाँ पर जो ट्वेंटी टू है उसको कितनी बार ले जा सकते हैं, तो ट्वेंटी वन को हम वन जीरो फाइव टाइम्स ले जा सकते हैं, तो ये ट्वेंटी वन से भी नहीं कटेगा, ठीक है। फिर क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे ट्वेंटी थ्री से चेक करते हैं, ठीक है। इसको हम ट्वेंटी थ्री से चेक करते हैं, ये फाइव टू नाइन को ट्वेंटी थ्री से चेक करते हैं। तो अगर हम ट्वेंटी थ्री से ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी टू टू जा, ट्वेंटी थ्री टू जा होगा फोर्टी सिक्स, सिक्स रिमेन हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री थ्री जा ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन। अब ये ट्वेंटी थ्री से कट जाएगा तो हम यहाँ पर ट्वेंटी थ्री से ले जाएंगे, ठीक है। और वापस से हमें कितना मिलेगा, वापस से हमें ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री ही मिलेगा, ठीक है। अब ये तो था हमारा डिवीजन करने का तरीका जो इतना लंबा हो गया और हम कितनी देर में समझ पाए कि ये ट्वेंटी थ्री से कटेगा। लेकिन जिन स्टूडेंट को स्क्वायर लर्न है फ्रॉम वन टू थर्टी, वो आराम से कह सकते हैं कि जो ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर होता है वो होता है फाइव टू नाइन। कितना होता है, फाइव टू नाइन, मतलब ये ट्वेंटी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो जो जिन स्टूडेंट को स्क्वायर लर्न है उनके लिए ये बस सेकेंडों का काम है। तो फिलहाल अभी ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करेंगे तो एक बार और जाएगा। अभी आप देख रहे हो कि टू का एक पेयर बन रहा है और ट्वेंटी थ्री का एक पेयर बन रहा है, मतलब ये जो अंडर रूट टू वन वन सिक्स है इसको हम राइट कर सकते हैं under root two into two into twenty three into twenty three, ठीक है। और यहाँ से एक पेयर इसका और एक पेयर इसका निकाल लेंगे और स्क्वायर रूट रिमूव हो जाएगा, तो यानी कि टू इंटू ट्वेंटी थ्री, ठीक है। और इस प्रकार से जो हमारा रिजल्ट मिलेगा वो मिलेगा टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, फोर्टी सिक्स जो होगा ये हमारा स्क्वायर रूट होगा इसका।
तो यहाँ पर कुछ जो बड़े नंबर होते हैं उनके लिए जो prime factorization method होता है वो बहुत टफ हो जाता है। तो यहाँ पर जो दूसरा मेथड आता है वो आता है डिवीज़न मेथड, ठीक है। इसको कभी-कभी लॉन्ग डिवीजन मेथड भी कहा जाता है और डिवीजन मेथड भी कहा जाता है। डिवीजन मेथड जो होता है वो अपने आप में यूनिक होता है, उससे हम किसी भी नंबर का square root फाइंड कर सकते हैं। So by using division method. तो डिवीजन मेथड में हम देखेंगे कि इसका square root कैसे फाइंड करेंगे। देखिए डिवीजन मेथड में जो टेबल होता है वो थोड़ा डिफरेंट होता है। अभी हम यहाँ पर दो दो नंबर के लिए ऐसे डिवीजन बना लेंगे, ठीक है। ये वाला जो सेक्शन होता है इसको कहा जाता है क्वाशिएंट, और ये वाला जो सेक्शन होता है इसको कहा जाता है डिवाइजर, और ये वाला हमारा डिविडेंड होता है और ये वाला हमारा रिमाइंडर होता है। तो अभी ये जो नंबर लिखना है 2116, इसको हम डिविडेंड सेक्शन में राइट करेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा डिविडेंड सेक्शन, यहाँ पर राइट करेंगे 6 1 1 2। अब रूल ये होता है कि जो राइट साइड से हमें दो दो के पेयर बनाने होते हैं, तो एक पेयर हमने ये बना लिया और एक पेयर हमने ये बना लिया, ठीक है। पेयर भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब जो डिवीजन करते हैं वो हम लेफ्ट साइड से करते हैं, और डिवीजन में हम देखेंगे कि ये जो फर्स्ट पेयर है यानी कि जो 21 है किसके स्क्वायर में आता है, तो ये आता है 4 का स्क्वायर 16 और 5 का स्क्वायर 25, ठीक है। तो ज़्यादा हम लेते नहीं हैं, जैसे 5 का स्क्वायर 25 21 से बड़ा हो जा रहा है तो ये हम लेते नहीं हैं, हम ये लेंगे। तो ये जो 4 है, ठीक है, ये 4 हमारा डिवाइजर हो जाएगा, इसको यहाँ पे राइट करेंगे। यही 4 हम क्वाशिएंट में भी राइट करेंगे, और ये जो 16 है इसको फर्स्ट पेयर के नीचे राइट कर देंगे और माइनस कर देंगे। तो 1 में से 6 माइनस नहीं होगा, जाके कैरी ले लेगा, तो 11 माइनस 6 करेंगे 5 आ जाएगा, 1 माइनस 1 0 आ जाएगा। अब अगला जो स्टेप होता है उसमें ये जो अगला पूरा पेयर होता है इसको हम एज इट इज राइट कर लेते हैं, पूरा पेयर, यानी कि 1 6 राइट करेंगे, 16 राइट करेंगे। यहाँ पर डिवाइजर की तरफ क्या होगा कि ये जो क्वाशिएंट होता है इसको हमें ऐड भी करना होता है बिल्कुल उसी नंबर में, तो ऐसे हम ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा 8। यहाँ पर एक नंबर के लिए हमें स्पेस छोड़ के रखनी होती है, और वो उस नंबर में हम क्या करेंगे, कोई नंबर ऐसा मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे मान लो हम यहाँ पे एन लिखते हैं तो एन से मल्टीप्लाई भी करेंगे, सच दैट ये जो है 516 के या तो इक्वल आएगा या तो लेस देन आएगा। तो अभी इसको चेक करने के लिए जो सटीक तरीका है वो ये है कि अगर ये नंबर एक डिजिट का है तो यहाँ से हम दो डिजिट देखेंगे और इसका टेबल पढ़ेंगे, 8 का टेबल पढ़ेंगे, तो 8 सिक्स या फोर्टी एट होता है, तो बहुत हद तक चांस है कि हम इसको सिक्स, अ, एटी सिक्स टाइम ले जा सकते हैं। सॉरी, यहाँ पर 6 राइट कर सकते हैं और 6 टाइम ले जा सकते हैं, मतलब 86 का जो टेबल है वो 6 टाइम पढ़ सकते हैं। तो चलिए ट्राई कर लेते हैं। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, सिक्स एट जा forty eight plus three fifty one. तो यहाँ पर जैसे ही हमने 6 राइट किया और ये पूरा 51 कट गया, यहाँ पर हमने 6 राइट कर लिया। इधर हमें कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं, क्यों? क्योंकि रिमाइंडर 0 हो गया। तो जिस स्टेप में हमारा रिमाइंडर 0 होता है उसी स्टेप में क्वोशिएंट हमारा आंसर होता है। तो यहाँ पर जो हमारा square root आएगा 2116 का वो आ जाएगा 46। तो इस तरह से मैंने दोनों मेथड से आपको इसमें बता दिया है कि हम square root कैसे फाइंड करेंगे। कुछ केस में जो prime factorization method होता है वो आसान होता है और कुछ केस में जो हमारा लॉन्ग डिवीजन मेथड होता है वो आसान होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।